आशा करता हूं आप सब बहुत अच्छे होंगे। मेरा नाम है सिद्धांत अग्निहोत्री, StudyIQ पे आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज हम बात करेंगे great Indian bustard की। पोखरण का Firefly Bird Diverter जो है वो किस तरीके से great Indian bustard को बचा रहा है। मे बी आपके लिए थोड़ा कंफ्यूजिंग हो ये टाइटल जो है, द हिंदू की ये न्यूज़ है। मैं बहुत आसानी से आपको एक एक चीज़ समझाऊंगा, आपको बड़ा मजा आने वाला है। चलो आगे बढ़ते हैं। UPSC के स्मार्ट कोर्सेज आते हैं और अब हमारी Test Series आ गई है, तो आप इसको अवेल करो। इंस्टा पे मैं आ गया हूँ, रात 8 से 10 बजे तक मैं सारी क्वेरीज आंसर करता हूँ। पहले तो आप great Indian bustard के बारे में जान लो, ठीक है ना। Great Indian bustard की बात करें तो ये बस्टर्ड है। बस्टर्ड क्या होता है? चिड़िया होती है। ये देखो, ये इसको कहते हैं बस्टर्ड। ये बेसिकली ग्रासलैंड पे रहती है, टेरेस्ट्रियल है, ये ग्रासलैंड पे रहती है ये। और ग्रेट इंडियन है तो इंडिया में ये पाई जाती है, इंडियन सब कॉन्टिनेंट में ये मिलती है। इनकी हॉरिजॉन्टल बॉडी होती है, देखो फिर से ध्यान से देखो, हॉरिजॉन्टल बॉडी है ना, और लंबे लंबे पैर होते हैं। ये ऑस्ट्रिच की याद दिलाती है, है ना। तो ये बिल्कुल ऑस्ट्रिच लाइक है, लेकिन ऑस्ट्रिच है नहीं। ऑस्ट्रिच तो सबसे बड़ी बर्ड है अगर बात करें। और ये ड्राई प्लेन्स में मिलेगी। इंडियन सब कॉन्टिनेंट की बात करें तो ड्राई प्लेन्स में मिलेगी। अब ये है थ्रेटेंड स्पीशीज। यस, आपने इसको सुना होगा। IUCN की अगर बात करें तो इट इज critically endangered, ये एंडेंजर्ड है। और अगर इसके ऊपर गया तो समझ लीजिए ये एक्सटिंक्ट हो जाएगी। आपको पता है कितने स्पीशीज हैं? सिर्फ और सिर्फ 150 इंडिविजुअल्स बचे हुए हैं 2018 में। 2011 में 250 थे और 2018 में 100 कम हो गए, 150 यानी कि 150 बची हुई हैं बस, ठीक है। तो इसीलिए भैया बहुत इंपॉर्टेंट है। भारत का सबसे इंपॉर्टेंट एक्ट कौन सा है? वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट 1972, उसी के ही अंदर ये प्रोटेक्टेड है। तो स्टेटस इसका जो है, these are critically endangered. Rajasthan में बेसिकली ये आपको मिलेगी, राजस्थान में मिलेगी, कर्नाटक में मिलेगी, महाराष्ट्र में मिलेगी, मध्य प्रदेश में मिलेगी, गुजरात में मिलेगी। डेजर्ट नेशनल पार्क है ना जैसलमेर में, डेजर्ट नेशनल पार्क कहाँ है भैया? जैसलमेर में है, ध्यान रखना। तो वहां पे भी आपको, मैंने बताया ना, ग्रासलैंड पे ये आपको बर्ड्स जो है वो मिलेगी। कच्छ डिस्ट्रिक्ट ऑफ गुजरात में भी मिलेगी, और घाटी गांव करेड़ा जो सेंचुरीज हैं मध्य प्रदेश में, वहां पे मिलेगी। बाकी और भी जो महाराष्ट्र में सेंचुरीज है, in fact Kerala wild life sanctuary में भी आपको मिल जाएगी। लेकिन इनका जो आंकड़ा है ना बहुत ज्यादा कम होता जा रहा है, और अगर इससे नीचे गया तो समझ लीजिए एक्सटिंक्ट हो जाएंगी। तो ये great Indian bustard को बचाना बहुत ज्यादा जरूरी है। ओके, तो अब दोस्तों क्या है, चलो यार क्या छोड़ो, पहले मेरा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करना, 12,200 सब्सक्राइबर है, यही ओरिजिनल है, यही वाला ज्वाइन करना। तो ministry of environment forest and climate change ने Along with Wildlife Conservation Society कमाल का इनिशिएटिव लिया है, अ Firefly Bird Diverter. ठीक है, अब ये Firefly Bird Diverter है क्या, ये हमको जानना है। अरे डेढ़ सौ से नीचे बची हुई है यार, मैंने डेढ़ सौ बोल दिया, बाप रे। ये हम जानते हैं। तो सबसे पहले high high voltage transmission line, आपको पता ही है ना, ये जो लंबी लंबी ट्रांसमिशन लाइंस होती है, यहीं से ही तो आपके घर में बिजली आती है ना। ठीक है, इतनी दूर से बिजली आ कहां से रही है? यही ट्रांसमिशन लाइन से। तो हाई वोल्टेज ट्रांसमिशन लाइन बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। लेकिन दोस्तों, मिनिस्ट्री ने ये रिपोर्ट सबमिट की, नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल 2019 में ये इस रिपोर्ट सबमिट की और ये बताया ये हाई वोल्टेज ट्रांसमिशन लाइन जो है, ये जो बड़े-बड़े तार है ना, ये वाले देख रहे हैं ना, ये बड़े-बड़े तार, ये जो है great indian bustard जो थार रीजन में, थार डेजर्ट भारत में एकमात्र तो डेजर्ट है, आ, मतलब एकमात्र नहीं, एकमात्र कह रहा हूं, मतलब भारत का सबसे बड़ा डेजर्ट जो है वो थार है। थार एक गाड़ी भी आती है वैसे महिंद्रा की, काफी फेमस है, अरे राजस्थान में। ठीक है, तो ये सबसे इंपॉर्टेंट खतरा है great indian bustard के लिए, और बहुत ज्यादा मौतें हो रही हैं, 15% ऑफ their population इन्हीं से ही साफ हो गई हैं। तो हम क्या कर सकते हैं? Firefly Bird Diverters, ये जो फ्लैप्स हैं ये आप इंस्टॉल कर दो पावर लाइंस पे। अब ये क्या है? They work as reflectors, simple सी बात है। यहां पे जो ट्रांसमिशन लाइन है यहां पे फ्लैप्स लगा दिए गए हैं। अब होता क्या है कि चिड़िया ऐसे, चिड़िया कैसे होंगी, वो उड़ेंगी, ठीक है, और ट्रांसमिशन लाइन में फंसेगी। तो अब छोटी चिड़ियाओं के लिए तो इतनी दिक्कत नहीं है, लेकिन बड़ी चिड़ियाओं के लिए उनकी वेट की वजह से ये काफी ज्यादा दिक्कत करता है। तो होगा क्या कि ट्रांसमिशन लाइन से बचने के लिए 50 मीटर जैसे ही पास बर्ड आएगी ट्रांसमिशन लाइन के, वैसे ही ये जो Firefly Bird Diverters हैं, नाम ही है ना Firefly Bird Diverters, ये शाइन करेंगे। चिड़िया जो है इन शाइनिंग डाइवर्टर्स को स्पॉट कर लेंगी, देख लेंगी और उनको पता चल जाएगा यहां टकराना नहीं है। ठीक, आप वैसे समझिए, मान लीजिए आप अंधेरे में जा रहे हो, आपको कुछ नहीं दिख रहा है, अब कुछ बहुत ही तगड़ा सा शाइन कर रहा है, आपको इतना पता है कि वहां से तो नहीं जाना है, ऐसे ही बर्ड के लिए काम करेगा। जब शाइन करेगा उनको पता है यहां से नहीं जाना, यहां से हम टकरा सकते हैं, तो इसीलिए बर्ड्स जो है अपने आप अपना जो रास्ता है वो चेंज कर देगी ताकि कोलिजन ना हो पावर लाइन से। अब आप समझे, छोटी चिड़िया तो चेंज कर लेंगे, लेकिन बड़ी चिड़िया जो होती हैं उनका बॉडी वेट इतना ज्यादा होता है और भी फैक्टर्स इतने ज्यादा होते हैं कि मुश्किल होता है ये।
Firefly डिटेक्टर जो हैं they have been installed installed along to stretch of approximately 6.5 kilometre, साढ़े छह किलोमीटर तक जहां पे ये बर्ड्स great indian bustard मिलते हैं, संभावना ज्यादा है, वहां पे ये लगा दिए गए हैं। अब आप देख लीजिए कहां पे सिलेक्ट किया गया है, Chacha to Dholiya villages in the Pokhran tehsil. Pokhran में ही तो हमारे न्यूक्लियर टेस्ट हुए थे ना, वहां पे ही इसको इंस्टॉल किया गया है। राजस्थान फॉरेस्ट डिपार्टमेंट से कंसल्ट किया गया। अब 1813 Firefly Bird Diverter जो हैं वो साढ़े छह किलोमीटर के स्ट्रेच में लगाए गए, बहुत ज्यादा होते हैं। तो आप खुद ही कैलकुलेट करिए कि अगर इसको आप साढ़े छह से डिवाइड करोगे, ठीक है, 1813 को साढ़े छह से आप डिवाइड कर दो तो कितना होगा, मतलब एक किलोमीटर पे लगभग लगभग यहां पे लगभग लगभग 300 फायरफ्लाई डिटेक्टर जो है वो लगाए गए हैं। तो बढ़िया है, काफी ज्यादा डिटेक्टर्स लगाए गए हैं। और ये जो मॉडल है that has been endorsed by experts from IUCN। IUCN की critically endangered है ये ना, ठीक है, इंडियन बस्टर्ड अगर उन्होंने कुछ नहीं किया तो खत्म हो जाएंगी, इसीलिए आईयूसीएन तो इसमें कूदेगा ही कूदेगा। तो ये जो मॉडल है कौन एंडोर्स कर रहा है, आईयूसीएन। अब आप बोलेंगे कि फायरफ्लाई क्यों इनको बोला जा रहा है, अरे फायरफ्लाई की तरह लगते हैं, ये जो फ्लैप्स है ना ये रात में चमकते हैं। फायरफ्लाई क्या होता है, हिंदी में उसको जुगनू बोलते हैं ना, हम लोग बड़ा, बड़ा मतलब एक्साइटेड रहते थे यार, जुगनू जुगनू बचपन में ब, छोटे बच्चों को बहुत एक्साइट करता है, मुझे भी बड़ा एक्साइट करता था कि यार क्या है, मतलब ये क्यों चमक रहा है। तो जुगनू बोलते हैं ना, तो रात में एकदम जुगनू की तरह लगते हैं, चमकते हैं ये फायरफ्लाई। तभी तो भाई रात में अगर ये चिड़िया आ रही है, इन ट्रांसमिशन लाइन से नहीं टकराएंगी ना, इन ट्रांसमिशन लाइन से टकराएगी नहीं, क्योंकि रात में भी ये चमक रहे हैं और दिन में तो है ही, शाइन कर ही रहे हैं। इसीलिए जब ये शाइन करते हैं पावर लाइंस में एकदम फायरफ्लाई की तरह लगते हैं नाइट में, रात में। तो इंपॉर्टेंट है, देखिए एनजीटी ने बात, एनजीटी की बात करें तो वेंसडे को उन्होंने ऑलरेडी सेंटर को डायरेक्ट किया था through ministry of forest and other states कि आप बर्ड डाइवर्टर्स को इंस्टॉल करें। जो भी आपकी सोलर और विंड पावर लाइंस हैं, जितनी जल्दी हो सके इन डाइवर्टर्स को इंस्टॉल करें, इंस्टॉल करें। चार महीने का टाइम दिया है। ये जो बेंच है जस्टिस आदर्श कुमार गोयल वो हेड कर रहे थे और उन्होंने डायरेक्शंस दिए हैं। एनजीओ ने एक पिटीशन फाइल करी थी, centre for wild life and environment, ये एक एनजीओ है, पीआईएल डाली गई थी भानु बंसल द्वारा। उन्होंने बताया कि great indian bustard को बचाने की बहुत ज्यादा जरूरत है क्योंकि they are on the verge of extinction. इसीलिए एनजीटी ने यह बोला कि आप जो है ये डाइवर्टर्स इंस्टॉल करो। और उसके बाद अंडरग्राउंड पावर लाइंस भी बिछाओ, जरूरी है क्या ऊपर से ही बिछाओ, खर्चा ज्यादा आएगा, लेकिन हमको अपने एनवायरनमेंट को बचाना है। रिस्पोंडेंट्स कौन कौन है? M O E F C C तो होगा ही, national board of wild life है, नेशनल बायोडाइवर्सिटी अथॉरिटी है, राजस्थान, गुजरात, कर्नाटक, आंध्र प्रदेश, महाराष्ट्र, जहां पे भी ये मिलेगी, ये बर्ड्स मिलती है, वो सब रिस्पोंडेंट बनाए गए हैं कि आप रिस्पॉन्सिबल हो, आप देखो ये सारी चीजों को सुनिश्चित करो जो हम बोल रहे हैं। अब जो पेटिशनर एनजीओ हैं, they are represented by advocate Gaurav Kumar Bansal, और उन्होंने ही इसको, इस इश्यू को हाईलाइट किया। बहुत अच्छी बात है दोस्तों, बड़ा अच्छा लगता है कि जब एनवायरनमेंट के लिए लोग आते, आ, लोग आगे आते हैं, एनजीओ आगे आती है और कोर्ट भी आगे आता है, तो इससे खुशी की बात हो ही नहीं सकती। बहुत अच्छा लगता है। अभी जो कपिल चंद्रवाल हैं, जो कि डेप्यूटी कंजर्वेटर हैं forest desert national park sanctuary के, वो ये बता रहे हैं कि देखिए great indian bustard की जो मौतें होती हैं, सबसे बड़ा रीजन है ये, यही जो ट्रांसमिशन लाइंस है, क्योंकि देखिए ये उड़ती हैं और अब आप अभी आपने देखा ऑस्ट्रिच की तरह है, बड़ी होती है ये, तो हैवीएस्ट फ्लाइंग बर्ड है ये, तो इसीलिए ये इसमें फंस के मर जाती हैं, इलेक्ट्रोक्यूशन हो जाता है, इनको शॉक लग जाता है। भाई हाई ट्रांसमिशन लाइन है, बचने का तो कोई सवाल ही नहीं है। तो ये जो हमने इनिशिएटिव लिया है, ये जो हमने इनिशिएटिव लिया है, ये great indian bustard को तो बचाएंगी ही बचाएंगी, साथ ही साथ और भी बड़ी चिड़ियाओं को बचाएंगी, जो माइग्रेटरी बर्ड्स होती है ना, दूर दूर से जो आती हैं, और भी बचा, ये, अ, क्या कहते हैं कि बचाएंगी ये। ये सब तो मैं आपको ऑलरेडी बता ही चुका हूं। अब एक्सपर्ट्स क्या कह रहे हैं कि only two district in Rajasthan, Jaisalmer and Barmer, have a breeding great Indian bustard population. अब आप खुद सोचिए, ये ट्रांसमिशन लाइन यहां से गुजरती है, थार जो है वो यहां से जैसलमेर, तो भाई पूरा का पूरा वो राजस्थानी इलाका है, जैसलमेर और बाड़मेर, थार डेजर्ट जो है वो कोर से पूरा जाता है। तो ये it have a breeding GIB population, यानी कि great indian bustard अगर बढ़ सकती है तो यहीं बढ़ सकती है, दे कैन रिप्रोड्यूस. और अगर कम होने लगेंगी बस्टर्ड तो हमको फिर दिखेंगी ही नहीं great indian bustard, ठीक है। तो गुजरात, मध्य प्रदेश, कर्नाटक, महाराष्ट्र और आंध्र प्रदेश में हर जगह आपको ये मिलेगी। और they are submitted critically endangered in schedule 1 wild life protection act, मतलब हाईएस्ट प्रायोरिटी जो है वो इनको दी है। तो ये लेक्चर था, आई होप आप समझ गए होंगे। देखिए कोर्ट जो है ना, सुप्रीम कोर्ट हो गया, एनजीटी हो गया, अभी कर्नाटक का जो हाई कोर्ट है उसने डायरेक्शंस जो है वो स्टेट गवर्नमेंट को इश्यू किए। मतलब great indian bustard को लेके जो कोर्ट्स हैं वो बहुत ज्यादा सीरियस है और बहुत अच्छी बात है, होना भी चाहिए। खुश रहिए, पढ़ते रहिए। This is Siddhant Agnihotri signing.